दोस्तों नमस्कार आखिर वैक्सीन लगी गई आज से तीन दिन पहले मैं एक निकट के हॉस्पीटल में जहां वैक्सीन सेंटर था वहाँ पे गया और वहाँ पे अपनी वैक्सीन ली मेरे साथ मेरी वाइट भी थी आखिर मुझे माँ क्यों जाना पड़ा क्योंकि मेरे पास कोई मैसेज नहीं आया था कि मेरा रेजिस्ट्रेशन सिस्टम में हुआ या नहीं हुआ इसलिए मुझे चिंता थी कि यह registration अगर नहीं हुआ होगा तो कैसे होगा पता तो करना चाहिए तो मैं अपने नजदीक के vaccination center में गया और वहाँ पर पता किया तो मालूम पड़ा कि मेरा नाम तो system में है लेकिन wife का नाम system में नहीं है चूँकि मेरे पास pen card और अधार card थे इसलिए wife का नाम on the spot system में डाल दिया गया जब ये register हो गई तो हम दोनों का approval भी मिल गया approval मिलने के बाद formalty जो पूरी हो गई उसके बाद vaccination room में भेजा गया जहां पे हमें vaccine दी गई वैक्सीन देने के बाद observation के लिए आदा घंटे के लिए हमें एक observation area में रखा गया आदा घंटे का जब वो period पूरा हो गया और हम ठीक ठाक थे उसके बाद हमें घर जाने के एनुमती मिली तो यह जो process है वैक्सीन लेने का इसको लेके लोगों में बहुत चिंता हैं मैं आपको बताता हूँ कि वैक्सीन कैसे मिली और वैक्सीन लगने के बाद क्या effect और क्या side effect मुझे मैसूस हुए जैसा कि मैंने आपको बताया कि registration ना होने के बावजूद on the spot registration हुआ और यह फॉर्मिल्टी वही पर पूरी हो गई तो ऐसे लोग जिनका registration नहीं है वो आधार कार्ड पैन कार्ड आदी लेकर सेंटर पर जाएं और वहाँ पर उनका registration हो जाएगा और वैक्सीन भी मिल जाएगी registration होने के बाद जब हम वैक्सीन रूम में गए तो वहाँ पर जिस नर्स ने वैक्सीन लगाई बहुती स्मूद प्रॉसेस था पता ही नहीं चला वैक्सीन कैसे लग गई और लगने के बाद फिर हमें observation एरिया में आधा घंटे रुकने के लिए बोला गया आधा घंटे पूरा होने के बाद हम घर चले गए एक दिन के बाद यानि की करीब 20 से 25 घंटे बीतने के बाद जहाँ पर injection लगा था उस जगे पे थोड़ा सा दर्द आरम हुआ और दर्द के साथ साथ अनिजीनेस थी कमजोरी थी ये इस्तिती अगले एक दिन और रही यानि की दो दिन तक मुझे उस जगे पे दर्द हुआ और थोड़ी थकान महसूस होती रही आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ कोई दर्द नहीं है और मैं बिल्कुल पहले जैसा हेल्दी फील कर रहा हूँ तो जैसा कि मैंने कहा कि जो सबसे बड़ा कंसर्ण था वो वैक्सीन की सुरक्षा को लेकर था यह मैंने खुद भी महसूस कर लिया मुझे सैकणों हजारों डॉक्टर्स के फीड़ बैक भी मिले हैं सोशल मीडिया के माध्यम से वैक्सीन की सुरक्षा को लेके अब कोई प्रश्ण चिन नहीं है ये वैक्सीन सुरक्षित है जिनका भी अपाइन्मेंट का नंबर आता है उन लोगों को अपने तैस समय पे नजदी के सेंटर में जहां भी वैक्सीन लग रही है जाना चाहिए औ इनको वैक्सीन जल्दी लेनी चूँके अभी बहुत सारे स्लोट खाली पड़े रहते हैं 100% लोग नहीं आ रहे हैं तो ऐसे लोग पैन कार्ड आधार कार्ड ये सब डाकुमेंट्स लेकर अपने नजदीक के वैक्सीन सेंटर में पहुँचे अन दे स्पॉर्ट चाहिए वैक्सीन की सुरक्षा को लेके बिल्कुल चिंतित मत होईए ये वैक्सीन ड्राइब हमारे लिए बनाई गई है और हमें इसे हर हाल में सफल करना है अगर आपको फिर भी इसकी सुरक्षा या इसके तमाम दूसरे पहलू हैं उनसे लेके कोई संशय है कोई शंका है कोई प्रशन है तो आप मुझे कूशन पूछ सकते हैं मुझे मेल कर सकते हैं या कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हैं मैं सब को उसका उतर दूँगा दोस्तों मेरी ये चोड़ी सी कोशिश है अपना एक्सपिरेंस आपके साथ शेयर करने की जिससे आपके मन में आप से एक अनुरोध है कि इस वीडियो को अगर आप में पसंद किया आपको पसंद आया तो इसे लाइक करें और शेयर करें साथ-साथ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और इस चैनल में एक कॉर्णर पर जो घंटी की बटन है घंटी का जो आइकॉन है उसको प्रेस क आपको हमारे नए आने वाले वीडियो की जानकारी समय समय पर मिलती रहेगी आपने हमारे पिछले दो वीडियो बहुत पसंद किये उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया बहुत जल्दी आपसे फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए नमस्कार